स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। निमी ऑनलाइन के ऑफिशियल वेबसाइट पे हम हैं यहाँ पे। एंड CITS का जब से रिजल्ट आया आप लोगों के कई सारे सवाल रहते थे काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी। तो क्योंकि CITS के कॉलेजेज में ऑलरेडी प्रीवियस बैच का प्रैक्टिकल एग्जाम चल रहा था जो कि अभी ख़त्म हो चुका है और आपकी काउंसलिंग की डेट भी आज के दिन आ चुकी है। तो काउंसलिंग की डेट जो यहाँ पे आई है आप देख सकते हैं, फर्स्ट काउंसलिंग का शेड्यूल हुआ है बारह आठ से उन्नीस आठ तक। आज हम लोग इसी मोबाइल फ़ोन से, अपने ही मोबाइल फ़ोन से आप कैसे अपनी काउंसलिंग कर सकते हैं, कैसे चॉइसेस को बार बार चेंज कर सकते हैं, कैसे फ़ीस पे कर सकते हैं, सब कुछ हम लोग इसी मोबाइल फ़ोन से लाइव करके देखेंगे। तो अगर आपने भी CITS में क्वालिफाई किया है, कट ऑफ नंबर जो कट ऑफ मार्क्स थे वो, तो आप भी यहाँ पे काउंसलिंग कर सकते हैं। एंड काउंसलिंग आप जब करेंगे तो चॉइसेस का आप ध्यान रखिएगा, जो जैसा आप चाहते हैं उसी according first second third fourth choice डालिएगा। ऐसा ना हो कि आपको चाहिए कुछ और हो, फर्स्ट पे आप कुछ और डाल दें तो आपको वो मिल जाएगा। तो यहाँ पे काउंसलिंग शेड्यूल आ चुका है। एंड काउंसलिंग के लिए आपको सिंपली क्या करना है, लॉगिन करना है पहले चॉइसेस को सेलेक्ट करने के लिए। लॉगिन आप कैसे करेंगे, लॉगिन करने के लिए आपके पास आपकी रजिस्टर्ड मेल आईडी और मोबाइल नंबर रहेगा, उसी से आप यहाँ लॉगिन कर सकते हैं। तो मैं लॉगिन कर लेता हूँ सबसे पहले यहाँ पे। एंड उसके साथ साथ एक चीज़ आपको हम बता दें कि इस बार ना सीट्स बहुत सारी चेंज हुई हैं। प्रीवियस ईयर में जिस भी nsti में 10 से कम किसी ट्रेड में एडमिशन हुए थे, वहाँ पे इस बार उस ट्रेड में एडमिशन को डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। तो आप ये जो नई सीट मैट्रिक्स है ना, इसको आप एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। ये यहाँ पे देख सकते हैं पूरी तरह से नई जो है सीट का पूरा जार, जारी किया गया ब्यौरा। इसमें आपको सिंपल एक दो एग्जाम्पल से बताएंगे सिर्फ। जैसे आप देख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक, यहाँ पे आप देखिए चेन्नई में जीरो सीट हो गई, कालीकट में जीरो सीट हो गई, जबकि पहले इन सब में पचास पचास सौ सौ सीटें थी इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की, ठीक है। सेम आप ड्राफ्टमैन सिविल में देख सकते हैं कि nsti चेन्नई में हंड्रेड सीट थी ड्राफ्टमैन सिविल की, अभी कितनी हो गई, जीरो हो गई। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। इसी तरह से बहुत सारी सीटें जहाँ भी जीरो आपको दिख रहा है ना, उन सीटों को इस बार हटा दिया गया, उस पर इस बार एडमिशन नहीं लिया जाएगा। और ये डीजीटी का हमें बहुत ही बैड स्टेप लगा, क्योंकि एक तरफ आप CITS को मैंडेटरी कर रहे हो हर तरफ आईटीआई में इंस्ट्रक्टर बनने के लिए, और दूसरी तरफ आप सीटों को कम करते जा रहे हैं, तो कैसे होगा फिर? अगर कोई करना चाहेगा इस बार तो कैसे कर पाएगा वो CITS, क्योंकि सीटें तो है ही नहीं। अब पिछली बार एडमिशन नहीं हुए तो इसका मतलब तो नहीं कि इस बार भी एडमिशन नहीं होगा, बट ऐसे डिसीजंस लिए गए हैं। आप लोग बताइएगा क्या डिसीजन सही है या गलत। तो वो तो थी सीटों की बात, आप लोग एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा नई सीटें जो हैं उसको। इसके साथ साथ अब यहाँ पे अपना मार्क्स आप चेक कर लीजिएगा, कितना एंट्रेंस एग्जाम का यहाँ से चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे कर लेते हैं लॉगिन एंड काउंसलिंग की तरफ आगे बढ़ते हैं। वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको आने वाले टाइम में सारी अपडेट इस चैनल की मिलती रहें। लॉगिन कर लिया हमने यहाँ पे। अभी लॉगिन करते ही आपके पास इस तरह से कोई डैशबोर्ड ओपन होगा एंड इसमें फिर चॉइस सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। थोड़ा सा आप वेट करेंगे तब, ठीक है। जैसे चॉइस वाला ऑप्शन आएगा आप देखेंगे यहाँ पे बहुत सारी चॉइसेस आएंगी, आप क्वालिफाइड हैं, ठीक है। उसके बाद जब आप फीस पे करेंगे टेंटेटिव रैंकिंग आपकी शो होगी। सपोज करिए मैं यहाँ पे फर्स्ट चॉइस चूज करता हूँ एंड फर्स्ट चॉइस मैं रखता हूँ बहुत सारे itot, private, government सब आपको दिखेंगे, आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा, ठीक है, जो आपको फिजिबल लगे। जैसे मैं सबसे पहले यहाँ पे रखने वाला हूँ nsti कानपुर, ठीक है। दूसरे नंबर पे मैं यहाँ पे रखने वाला हूँ लखनऊ itot, ठीक है, तो जो सरकारी है उसके अकॉर्डिंग हम रख रहे हैं यहाँ पे। थर्ड पे हम यहाँ पे रखने वाले हैं, ये सभी नीचे आप देख रहे हैं प्राइवेट itot हैं, एंड जो गवर्नमेंट है उसके आगे गवर्नमेंट लिखा हुआ है, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग आप लोग देख लीजिएगा कौन सा आपको चूज करना है, ठीक है। बहुत ही बुद्धिमानी से एंड बहुत ही शांत तरीके से इसको कीजिएगा। अगला हम यहाँ पे रख लेते हैं nsti देहरादून। नेक्स्ट हम रख लेते हैं यहाँ पे nsti हावड़ा, एंड फिफ्थ पे हम रख लेते हैं यहाँ पे nsti मुंबई, ठीक है। इतना रखने के बाद क्या करेंगे, यहाँ से इसको कर देंगे सबमिट। जैसे आप सबमिट करेंगे आप यहाँ पे देखेंगे कि आपको जो सीट्स हैं ना वो आपको दिखाएगा, प्लस पोजीशन आपकी दिखेगी। जैसे कानपुर देखिए टोटल सीटें हैं सिर्फ 28, लेकिन अभी आपकी पोजीशन जनरल में कितनी दिखा रहा है 273, मतलब मिलने के चांसेस बिल्कुल जीरो हैं। एससी कैटेगरी में आप देखेंगे सीटें हैं 10, पोजीशन है 61, तो यहाँ भी मिलने के चांसेस जीरो हैं, ठीक है। अब हमें करना है सबसे पहले काउंसलिंग फ़ीस पे, उसके बाद ही हम इन चीज़ों को बार बार चेंज कर सकते हैं कि इनको फर्स्ट चॉइस बनाएं और अपनी रैंकिंग यहाँ पे देख पाएँ, क्योंकि जब तक आप फीस नहीं पे करेंगे तब तक आप क्या है इनको फर्स्ट चॉइस बनाने का ऑप्शन नहीं आएगा, और जिसको आप फर्स्ट चॉइस बनाएंगे उसी में आपको ये रैंकिंग एंड ये सब कुछ आपको दिखेगा। तो यहाँ पे क्लिक करके काउंसलिंग फ़ीस को पे कर लेते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे पे काउंसलिंग फ़ीस पे, इस तरह से यहाँ काउंसलिंग फ़ीस पे करने का एक ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। इस पे हम क्लिक कर देंगे एंड पे नाउ पे क्लिक कर लेंगे। पे करने के लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप जिससे चाहें credit card, debit card, net banking, ठीक है, वॉलेट, यूपीआई आप कर सकते हैं। यूपीआई आज के टाइम में सबसे ज़्यादा सक्सेस रहता है, तो आप कोशिश करिए यूपीआई से पे करिएगा। यहाँ पे हम ट्राई कर रहे हैं क्रेडिट कार्ड से एंड पे कर लेते हैं फ़ीस। उसके बाद आप स्क्रीन पे देखेंगे आगे क्या होता है। यहाँ पे देखिए हमने फ़ीस पे कर दी है, इसमें आ गया payment is updated successfully, close the window for safety reasons, ठीक है। तो इस तरह का आपको एक मैसेज आ जाएगा। इसमें आप देखेंगे पूरा आपका ट्रांजैक्शन स्टेटस वगैरह सब रहेगा। इसको यहाँ से क्लिक करके आपको क्या करना है, क्लोज कर देना है, ठीक है। अब आप क्लोज कर चुके हैं, थोड़ा आप वेट कर लीजिएगा, आपका ऑटोमेटिक जो पे किया आपने फ़ीस, ये पेज जो है रिफ़्रेश हो जाएगा, ठीक है। देखिए पेज रिफ़्रेश कर दिया हमने, अभी आ गया you have paid counselling fees, download receipt. यहाँ से आप अपनी डाउनलोड कर लीजिएगा रिसिप्ट, क्योंकि ये रिसिप्ट आपको वहाँ पे देनी पड़ेगी, क्योंकि ये आपका एक हज़ार रुपये जो है माइनस होगा। तो हमने जस्ट इसका एक स्क्रीनशॉट ले लिया है यहाँ पे, आप भी इस तरह से एक स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिएगा, ठीक है।
अब काउंसलिंग फ़ीस पे करने के बाद अब आप जिस भी, जैसे मान लीजिए इसको, इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे लखनऊ itot आपका फर्स्ट चॉइस बन जाएगा। एससी में 10 सीटें 19 पोजीशन दिखा रहा है। चलिए देहरादून को एक बार फर्स्ट चॉइस करके देखते हैं। इसमें देखिए 10 सीट है, 30 पोजीशन दिखा रहा है। हावड़ा को एक बार फर्स्ट चॉइस कर लेते हैं, जिस पे भी आप क्लिक करेंगे वो फर्स्ट चॉइस हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि at the end of time जब भी ये क्लोज होने वाला होगा काउंसलिंग, तो आप अपना सीक्वेंस उस हिसाब से कर दीजिएगा जिस हिसाब से आपको चाहिए। अदरवाइज जिसको आप फर्स्ट रखेंगे वही पहला मान लिया जाएगा एंड हो सकता है गलती से आपने पहला किसी को किया वही आपको अलॉट हो जाए। मुंबई को एक बार करके देखते हैं। जैसे मुंबई को फर्स्ट चॉइस करेंगे, यहाँ पे भी कुछ इस तरह का सीक्वेंस दिखा रहा है। अब इसमें आएगा रीसेलेक्ट सेंटर अगेन का। इसमें आप क्या करिए, जो जो आपकी चॉइस जैसी आपको रखनी है उसके अकॉर्डिंग उसको रीसेलेक्ट करके आप छोड़ दीजिए, अदरवाइज़ फिर लास्ट में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो अपना आईडी पासवर्ड भी आप ज़्यादा किसी के साथ शेयर मत करिएगा, ठीक है, अदरवाइज़ आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। और 5 चॉइस मिनिमम आपको चूज करनी पड़ेगी। अगर आपके ट्रेड में इतनी चॉइसेस नहीं हैं तो हो सकता है आपका कम चॉइस में हो जाए, अदरवाइज़ मिनिमम 5 चॉइस, भले आपको प्राइवेट itot चूज करना पड़े, वो आपको चूज करना पड़ेगा। ऐसा ही रख के आपको अपना सिंपल लॉग आउट कर देना है। ये आपकी चॉइसेस ऐसी फिल रहेंगी। जब लॉक होगी चॉइसेस, लॉक होने के बाद आपको जो भी अलॉटमेंट होगा, ऐसे आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आपको अलॉटमेंट हो जाएगा। तो नई सीटें चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे आपकी एक डायनेमिक रैंकिंग शो हो रही है, ठीक है। ये पोजीशन जो दिखा रहा है ना, एक्चुअल में एक डायनेमिक रैंकिंग होती है बेसिकली। तो ये वही दिखा रहा है कि इतने अभी 28 सीट के सापेक्ष 272 लोग आपसे आगे हैं, 273वां पोजीशन आपका है, ठीक है। तो आप सोच सकते हैं कितना ज़्यादा कंपटीशन है इस बार। एंड सीटें जो कम हुई हैं ना, उसकी वजह से कंपटीशन बढ़ गया है। तो अगर जिनके कम नंबर हैं इस बार, उनके चांसेस थोड़े से और घट जाएंगे nsti पाने के, ठीक है। तो आप लोग जल्दी से जल्दी अपनी काउंसलिंग कर डालिए, वेट मत करिए, फिर सीटें खाली रहेंगी हम बाद में कर लेंगे। कोशिश करिए पहले राउंड में सभी लोग काउंसलिंग कर लीजिए। कोई भी आपका क्वेश्चन है, कमेंट है, तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, वहाँ पे हम आपको जवाब देने की कोशिश करेंगे। अभी के लिए फ़िलहाल हम इसको लॉग आउट कर देते हैं। एंड जो भी डाउट हो आप कमेंट कर सकते हैं, आपकी पूरी हेल्प कमेंट सेक्शन में की जाएगी। हमारा एक टेलीग्राम चैनल है tech study ITI, आप चाहें तो हमारे साथ वहाँ भी जुड़ सकते हैं, वहाँ पे भी आप हमारे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you very much, मिलते हैं आपके साथ अगली अपडेट में, अगले वीडियो में। तब तक बने रहिएगा आप सभी लोग चैनल पे।